अस्सलाम वालेकुम, Virtual Star में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पाकिस्तान के कौमी फूल के बारे में। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान का कौमी फूल चंबेली है। दोस्तों, इसे उर्दू में चंबेली और इसे हिंदी में चमेली कहते हैं। मराठी ज़बान में चाम बेली और बंगाली में इसे चामली कहते हैं और अंग्रेज़ी में इसे JASMINE कहते हैं। दोस्तों, अगर अरबी की बात की जाए तो अरबी में इसे यास्मीन या ज़म्बुक कहा जाता है। दोस्तों, चंबेली को मलका शब यानी Raat Ki Raani भी कहा जाता है। खुशबू की मलका और फूलों की मलका के अलकाब भी दिए गए हैं। पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को चंबेली को कौमी फूल करार दिया गया। पंद्रह जुलाई दो हज़ार बाईस को इसे कौमी फूल करार दिए इकसठ साल गुजर चुके हैं। क़याम पाकिस्तान के बाद हुकूमत पाकिस्तान ने मशरकी पाकिस्तान यानी बांग्लादेश में पाए जाने वाली बंगाली टाइगर्स को कौमी जानवर और नरगिस के फूल को खुशबू की मलका और फूलों की मलका के अलकाब भी दिए गए हैं। पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को चंबेली को कौमी फूल करार दिया गया। पंद्रह जुलाई दो हज़ार बाईस को इसे कौमी फूल करार दिए इकसठ साल गुजर चुके हैं। क़याम पाकिस्तान के बाद हुकूमत पाकिस्तान ने मशरकी पाकिस्तान यानी बांग्लादेश में पाए जाने वाली बंगाली टाइगर्स को कौमी जानवर और नरगिस के फूल को मुल्क का कौमी फूल करार देने के लिए चुना। मगर इसमें मसला ये हुआ कि बंगाली टाइगर्स यानी मगरबी पाकिस्तान मौजूदा पाकिस्तान और नरगिस का फूल मशरकी पाकिस्तान मौजूदा बांग्लादेश में नहीं पाया जाता था। लिहाजा बंगाली टाइगर्स और नरगिस के फूल को कौमी अलामत करार देने की बजाय मारखोर को पाकिस्तान का कौमी जानवर और पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को चंबेली को मुल्क का कौमी फूल करार दिया गया। दोस्तों, चंबेली को कौमी फूल करार देते वक्त वज़ारत दाखिला के एक तर्जुमान ने कहा था कि इस फूल को ये एज़ाज़ इसलिए बख्शा गया है क्योंकि ये मुल्क के दोनों हिस्सों यानी मगरबी और मशरकी पाकिस्तान में पाया जाता है। जंगली चंबेली की उम्र पंद्रह से बीस साल तक होती है। जनूबी सऊदी अरब के अवाम चंबेली के बड़े पैमाने पर काश्त करते हैं। सेक्रेटरी माहौलियात ने बताया कि इस दफ़ा छः मकामात पर तेरह सौ पच्चीस एकड़ के रकबे में ग्यारह लाख छब्बीस हज़ार एक सौ पौधे काश्त किए जाएंगे। पाकिस्तान के अलावा शाम का भी कौमी फूल चंबेली है। मिस्र और इंडिया चंबेली की पैदावार के लिहाज से बहुत मशहूर हैं। दोस्तों, इसे शादी और दीगर तकरीबात के मौके पर भी काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो ये पसंद आई होगी।
मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।